करता हूं और आज यह ट्रिमर आया है ठीक होने के लिए थोड़ा साफ सफाई होने के लिए तो आज इसकी साफ सफाई भी करेंगे थोड़ा इसकी धार भी लगाएंगे यह हमने पेज खोल दिये हैं इसके और इसको अब हम ठीक करने की कोशिश करेंगे जो भी तरीका है यह हमने इसको खोला खोल के हमने इसको यह मोटर है और यह इसके दो स्प्रिंग के ट्रेशर पीस हैं जो इसको ठीक से कंट्रोल करते हैं दबाके रखते हैं और यह ब्रस से हमने इसके बीज में जो भी समान था वो साफ करने की कोशिश की है यह हम इसको साफ कर रहे हैं और इसी तरह से आपको भी इसको साफ करते रहना चाहिए और यह हमारी मोटर जो है यह चल रही है यह मोटर यहाँ पर चलती है इसमें देखिए यहां से यह मोटर चलती है जिससे की आगे इसका पीस जो है दोनो ऐसे ऐसे चलते हैं जिससे कटिंग होती है यह हमने इसको दोनो पीस अलग अलग की यह नीचे का पीस है जो की वीचे से ऐसे चलता है और यह उपर का पीस है यहां से मोटर की शाफ लगती है और यह प्लास्टिक के पीस बाहर निकल जाते हैं जिससे की यह अलग हो सकता है अब हम इसको सबसे पहले बरस्टे साफ करेंगे अच्छी तरह से और साफ करके फिर इसकी थोड़ी सी पॉलिशिंग करेंगे पॉलिशिंग करके इसको पॉलिश किया साफ किया अच्छी तरह से और यह हमने एमरी पेपर लेके इसको फोड़ा सा पॉलिशिंग किया जिसके कि इसकी जो धार जो थोड़ी वो थराब हो गई थी वो ठीक हो जाए और यह हमने साफ करके इसी तरह से हमने यह नीचे का पीस भी साफ किया जिससे कि इसकी जो धार है वो थोड़ी सी पॉलिश हो जाए तो इस तरह से दबाके पॉलिश करते है अब यह हमारा पीस साफ हो गया है यह हमने ब्रस से साफ किया इसको और साफ करके यह प्लास्टिक का पीस जो है यह भी हम साफ करेंगे अच्छी तरह से और साफ करके इसको हम अब फिट करेंगे अब फिर देखेंगे लिमर को इसी तरीके से साफ करके फिट किया जाता है ताकि यह आगे भी कारिय सुचारू लूप से करता रहे यह पीस हमने लिया और इसमें हमने यह सिलिकॉन ग्रीस है सिलिकॉन ग्रीस को इसमें हम लगाएंगे जिससे की यह सिलिपेज ठीक से लेता रहे अब आज कम करें और सही से स्मूथली चलता रहे यह लेके इसको हमने थोड़ा साथ प्रेशर दिया यह फिट हो गया थोड़ी सी हलकी सी ग्रीस यहां भी लगा देंगे ताकि यह स्लोट के अंदर में बैठके यह जो स्लोट है इसमें बनी हुई इस स्लोट में बैठके यह ठीक से चले स्मूथली चले यह अब हम इसको इस तरह से शट करेंगे और यह इस तरह से इसमें चलेगा यह थोड़ा सा अटक रहा है जबकि इसको अटकना नहीं चाहिए इसमें भी हमने जोड़ी सी ग्रीस लगा दी यह अटक रहा है इसको अटकने से रोकना है इसकी वज़ा से जावाज भी ज्यादा करेगा और काम भी ठीक से नहीं करेगा अब इस शीज को ठीक करने के लिए हमें इस स्लोट को पॉलिश करना पड़ेगा ताकि इसमें जो भी अटकन आ रही है वो ठीक हो जड़े इसमें पॉलिश करना पड़ता है ताकि कोई इसमें पीस अटके नहीं चलते हैं स्मूज चले इस तरह से इसको साफ करके यह अगर अटकेगा तो यह ठीक से चलेगा ने अपीस को आगे से थोड़ा अलागणना पड़ेगा पॉलिश करना पड़ेगा जिससे की इसकी अटकन दूर हो साथ आगे के दांतों में कभी तभी थोड़ा बहुत फरक आ जाता है जिससे की यह अटकता है कि पॉलिश हो गया बढ़िया सा अट हुआ है अट है अट है अट है और देंखे ध्याम से कर दो कर दो कर दो हो हुआ है कि यह के मर्ट चलते चलते अटकता है यह इसकी खास जो कमी है वो है कि यह अटकता है दोनों तरब से एको शेट करना परेगा अपी ये उपर खापर हुआ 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 थोड़ा सा इसको हिट करना पड़ेगा सकत्षस करना परेगाओा ले करना परेगा हुआ हुआ पीजस बम प्रॉच प्राफश्टीए औम प्राफश्ट कर दो तो अ. प्राफए तो प्रॉच्ट सिया घट जड़ टॉजा ओब गफ प्रॉच्ट जब बड़िंगए प्रलिक्न, आट बहुत ज़गा गए विर ट्राफश्ट कि इसको बड़े प्यार से देरे-देरे रगनना पड़ता है ताकि यह सुमूत हो जाए और इसकी शार्पनेस जो एजिस की है यहां से यहां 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 जो एजिस बंगते हैं उनकी शार्पनेस जो है दो तीक रहे यहां पाने यहां हग्युनक अ हुआ है पागु वाओ अभी इसको इसमें लगाएंगे दोनों गें नीच में और इसको धेरे-धेरे वालिष करेंगे इसमें कुछ है ऐसा जो कि ये अटकर रहा है अब थोड़ा ठीक हुआ है ये चलने में क्यों से खाल जाहिए अबसे थोड़ाओ से वाल है कि कला मैं किलामयक घरा को में थाला कि ये वाल whats अबने प्रमां ही एक रहा है कि और आट ख़स्टी में है, बड़स्टी इससमें और एाल में डाटार हम भाहा Race variety variety worship इसको अभी और थोड़ी से पोलिश करनी पड़ेगी जिस्से की यह चलते-चलते अठके भी इसमें यही दिख्कत है कि यह चलते-चलते तकता है जिसकी वजह से यह आवाज बहुत ज्यादा करता है लोग बहुत जड़ाई बहुत जो जिस्टा उंगे आव यह पित। कि जो एक से पोले सीतार बब्सक्राइब। करना हम करें के अतना ही यह अच्छा चलेगा अर उतना ही यह स्मूश चलेगा करें के चले हुआ कर दो कर दो कर दो कर दो कि इसको क्रेंट करना पड़ेगा धेदेदे अमरी परस अधाइद ये सी तर्फ ग्रेंट होके थीक चलना शुरू रोगा अब ये वोड़ा सुमूत हो गया है चलते वे अब हम इसको द्रीस लगा के फिट करेंगे यहां ग्रीस लगाई और यहां ग्रीस लगाई अब यह स्लोट के अंदर में बढ़े आराम से स्मूच चलेगा यहां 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 हलका साथ इसमें ग्रीस लगाएंगे अब हमें इतना वर्किंग है उतने में यह स्मूच चलता है यह अटक रहा है अभी ग्रीस लेठीक है यह जहां पर अटक रहा है कि लगता है कि यह मशीन गिर गई थी जिसकी वज़ा से यह उतना स्मूथ नहीं चल पा रही इसमें कि फोड़ा और हमें मिनत करने पड़े गी अज़िए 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 इसके दात्य जो हाँ थोड़े से बेंड हो गए हैं इसकी वज़ा से इसके स्मूथनेस तरी नहीं आ रहे है अज़िए अभी इसको हम लगाएंगे ऑालेज़िए अज़िए झाल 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 ये कर से लिएट कि लेडं़ एाइब Genau ये, अब यह सही चलने शुरूर हो गई है कुछ रहत तक सही चल देहीं है कि इसको घुमाक्य लगा दिया हमने गलती से विट्टी लगा दिती यह अब यह हिस्सा मोटर में जाएगा अब यह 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 यहां पर कसे देंगे अब फिर इसे चला के देखेंगे इसे अब काफी शेट कर दिया है अब यह ठीक काम करेंगे शफाई भी कर दी इसकी और थार भी जो है शेट कर दी स्मूथनेस जो है वह भी इसकी सेक हो गई है अब आगे इसको अब चला के देखेंगे झाल के दोत कि अब बार के देखेंगे स्मूभया को तो इस तरह से यह हमारा ओक्टे हो गया है आज के लिए इस वीडियो में इतना ही इसी तरह से आप और भी अपनी प्रिमर मशीनें शीक कर सकते हैं नमस्कार अधाम राम सश्ट्रिया कर आज का चुटकला आपके सामने पेश है अंशु सर्पेहाथ वेटा दा जूंकर के मैंने का या क्या हो गया करता या कंपनी ने रूड़ लिया क्या हो गया पता तो सही कि वह कैसे क्या हुआ कि यह जा दो टन के एसी लिया था धरा के तोला तो बाखिकर लोगा निगला जची मझे घरा जह हुआ क्यों आपके सामने जा यह जा कॉमला मैंच हिल्गाै